उत्तर प्रदेश के हाथरस जिले में एक धार्मिक समागम में मची भगदड़ में मरने वालों की संख्या 121 हो गई है। यह भगदड़ कल सिकंदरा राऊ तहसील के फुलराई गांव में कथावाचक भोले बाबा के सत्संग में हुई। अधिकारियों ने बताया कि भगदड़ तब मची जब कार्यक्रम खत्म होने के बाद श्रद्धालुओं ने भोले बाबा की एक झलक पाने की कोशिश की। इस मामले में मुख्य सेवादार और अन्य सेवादारों के खिलाफ पुलिस ने प्राथमिकी दर्ज की है। इनके खिलाफ गैर इरादतन हत्या का मुकदमा दर्ज किया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मामले की जांच के लिए आगरा जोन के अपर महानिदेशक की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय कमेटी गठित की है, जो 24 घंटे के भीतर अपनी रिपोर्ट देगी। इस घटना पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने दुख जताया है। प्रधानमंत्री ने दुर्घटना में प्रत्येक मृतक के परिजन के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से दो दो लाख रुपए की अनुग्रह राशि की घोषणा की है। वहीं घायलों को पचास पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी मृतकों के परिवारों को दो दो लाख रुपए और घायलों को पचास पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि देने का ऐलान किया है।